हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका aimiasstudycircle के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। और होपफुली आप लोगों की पढ़ाई ठीक ठाक चल रही होगी सत्रह दिसंबर वाले एग्ज़ाम के लिए, जो बस आने ही वाला है। तो कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं फिर से, ठीक। करंट अफेयर्स के हैं, उत्तराखंड स्पेशल से नहीं है लेकिन इस एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जीएस वाला करंट इवेंट वाला पार्ट भी आएगा। तो शुरुआत करते हैं एक नाम से। नाम है rajeshbhandari, जिनका संबंध है टेहरी से, और ये वायुसेना के उप प्रमुख बनाए गए हैं। क्या बनाए गए हैं? उप प्रमुख, ठीक। तो आपको पता लगाना है कि प्रमुख कौन है वायुसेना के, इसका पता लगाइए और कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए। दूसरा है hub and spoke model. Hub and spoke model का संबंध किससे है? क्वेश्चन अगर ये आता है तो क्या उसका जवाब होना चाहिए? व्यावसायिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए है हब एंड स्पोक मॉडल। तो पर्पस क्या है कि जिन स्कूलों में प्रयोगशाला नहीं है उन स्कूलों, स्कूलों के छात्रों को प्रयोगशाला तक ले जाने के लिए परिवहन के लिए सरकार की तरफ से तीन हज़ार रुपये दिए जाएँगे। ये है इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ जो एग्ज़ाम में आ सकती है। और जो शिक्षा अधिकारी हैं उनकी इंफॉर्मेशन के अनुसार इस समय प्रदेश में कुल दो सौ स्कूल में व्यावसायिक शिक्षा दी जा रही है वर्तमान में। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी याद रखिएगा, पढ़ के जाइएगा, ठीक है। अगला देखते हैं। एक काम आपको खुद करना है, ये पीएम श्री स्कूल क्या है, कब इसकी शुरुआत हुई, ये आप पढ़ेंगे मेरे कहने पर और कमेंट बॉक्स में लिख के भेजेंगे कि पीएम श्री स्कूल क्या चीज़ है। ओके, चौथा पॉइंट, globalhungerindex, यानी कि वैश्विक भुखमरी कह सकते हैं क्या, सूचकांक दो हज़ार तेईस। तो इसमें हम देख सकते हैं कि भारत का स्थान काफ़ी पीछे है भाई, एक सौ ग्यारहवें स्थान पर है भारत globalhungerindex में। काफ़ी चिंताजनक विषय है। क्वेश्चन ये भी आ सकता है फैक्चुअल कि इसराइल और फिलिस्तीन के बीच में जो युद्ध चल रहा था ये शुरू कब हुआ था, क्योंकि आजकल हम देख रहे हैं आयोग काफ़ी डेट्स भी पूछ रहा है। तो डेट याद रखेंगे सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस, पिछले से पिछले महीने, है ना। अभी भी वहाँ पर बवाल मचा ही हुआ है, है ना। अगला है, न्यूजीलैंड देश दुनिया का पहला देश बन गया है जिसने प्लास्टिक बैग से बनने वाले जो, जो प्लास्टिक प्रोडक्ट्स हैं जिससे जिसका बैग बनता है उसको बैन कर दिया है, और ऐसा करने वाला ये दुनिया का पहला देश बन गया है। इम्पॉर्टेंट है, आ सकता है।
इंडिया और फ्रांस के बीच में एक नेवल एक्सरसाइज अर्थात एक नौसेना अभ्यास चल रहा है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है Varun operation, not operation, exercise Varun, ठीक है। और ये इसका इक्कीसवां क्या था, एडिशन था, और इसे बंगाल की खाड़ी में या हिंद महासागर में नहीं, जबकि कहाँ पर चलाया गया था, अरब सागर में। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि ये किया कहाँ पर गया था। ओके, याद रखेंगे बात को। अगला क्वेश्चन, अगला है आठवां टॉपिक, आठवां point sorry, globalpeaceindex अर्थात शांति सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। 2023 की है रिपोर्ट। एक देशों में भारत का स्थान 126वां है। ओके, आप ये भी पढ़ के जाइएगा कि 2022 में भारत का कौन सा स्थान रहा, प्लीज़। पहला स्थान किसको मिला है? आइसलैंड को। अक्सर वो जो देश हैं, न्यूजीलैंड सॉरी जो यूरोप के नॉर्दर्न वाले जो देश हैं, अक्सर ऐसे ही देश इसमें क्या आते हैं, नंबर वन पे रहते हैं या शुरुआत के शीर्ष देशों में रहते हैं। g7summit यानी कि सात देशों का समूह, विश्व के जो सात शक्तिशाली देश हैं, आर्थिक रूप से संपन्न देश हैं, उनका सम्मेलन हिरोशिमा में हुआ इस बार, ठीक है। हिरोशिमा जापान का शहर आपको पता ही है, जहाँ पर एटम बॉम्ब गिराया गया था। भारत को भी आमंत्रित किया गया था इस बार, और इससे पहले भी भारत को कई बार आमंत्रित किया जा चुका है, लेकिन मोदी जी इस बार चौथी बार शिरकत कर रहे हैं इस, इस समिट में। साथ में ये भी पता लगाना जरूरी है कि जी सेवन में कितने देश शामिल हैं, जाहिर सी बात है सात, लेकिन नाम याद रखने होंगे, Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK and USA, ठीक है। पर्पस क्या है भारत को बार बार न्योता देने का? To attract the global south countries. अब आपको ये पता लगाना होगा कि ग्लोबल साउथ क्या है, है ना, ये ग्लोबल साउथ से क्या तात्पर्य है। ग्लोबल साउथ वे कंट्रीज़ हैं जो अफ्रीका, एशिया के देशों के अंतर्गत शामिल हैं, विकासशील देश हैं, और इसमें भारत काफ़ी कह सकते हैं कि एक इम्पॉर्टेंट हब है जो सभी देशों को, जो मजबूत देश हैं उनको आकर्षित करता है, ठीक है। तो ये समझना ज़रूरी है कि what do understand by global south. आगे देखते हैं, फिनलैंड NATO का इकतीसवां सदस्य बन गया है इस साल, वेरी इंपॉर्टेंट, क्या बन गया है? इक्कीसवां सदस्य बन गया है। पढ़िएगा NATO के बारे में, इसकी स्थापना कब हुई थी, क्या पर्पस था, ठीक, हो सके तो पढ़ लीजिएगा। North Atlantic Treaty Organization, short में मैं बता दूं आपको, वर्ल्ड वॉर के बाद इसकी स्थापना हुई थी। विश्व दो गुटों में बट गया था, एक गुट यूएसए की तरफ था, एक गुट यूएसएसआर की तरफ था। तो ये समझ लीजिए कि ये गुटबंदी वाला एक सैन्य सैन्य संगठन है जिसमें अमेरिका चाहता है कि अधिक से अधिक देश किसमें शामिल हों, NATO में, और इसके विपरीत रशिया ने भी एक बनाया अपना ग्रुप, उसका नाम आप मुझे लिख के बताएंगे कि nato के काउंटर पॉइज में उसके विपरीत रशिया ने कौन सा सैन्य संगठन बनाया है। प्लीज़ मुझे इसका आंसर लिखकर आप कमेंट बॉक्स में भेजेंगे। ओके, operationkaruna क्या था? operationkaruna भारत के द्वारा चलाया गया था म्यांमार में, क्योंकि म्यांमार में मोचा नाम का एक ट्रॉपिकल साइक्लोन हिट किया था और वहाँ जो प्रभावित लोग थे उनकी सहायता के लिए ये ऑपरेशन चलाया गया था। तो इस ऑपरेशन का नाम है operationkaruna. और मैं बार-बार रिपीट भी कर चुका हूँ कि ऑपरेशन से संबंधित, मिलिट्री एक्सरसाइज से संबंधित आपको सभी पॉइंट्स पता होने चाहिए, क्योंकि ये एग्जाम में क्वेश्चन आने के लिए बिल्कुल समझ लीजिए कि पूरी संभावना रहती है इन क्वेश्चंस को आने की। ठीक है, तो मोचा से प्रभावित लोगों की सहायता के लिए भारत द्वारा चलाया गया ये अभियान था, याद रखेंगे। अभियान का नाम है operationkaruna। फिर बूजी ब्रिज कहाँ है? बूजी ब्रिज, बूजी ब्रिज है मोज़म्बीक में, और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नहीं किया था, ये किया था हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने। Buzi bridge is a part of one thirty four, one thirty two kilometre road project का एक पार्ट है। मोज़म्बीक में भारत ने इस ब्रिज को स्थापित करने में अहम भूमिका निभाई है, जो कि मोज़म्बीक और भारत की मित्रता का क्या है, एक प्रतीक है। ओके, इंपॉर्टेंट है। climatechangeperformanceindex, यहाँ से भी क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है इस बार। climatechangeperformanceindex 2023 अर्थात जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, हर साल रिपोर्ट आती है। आप मुझे ढूंढ के बताएंगे कि ये रिपोर्ट जारी कौन करता है। अगर कमेंट बॉक्स में नहीं लिख रहे हैं तो पढ़ के ज़रूर जाइएगा कि जलवायु परफॉर्मेंस इंडेक्स जो है ये कौन सी संस्था जारी करती है, वो भी इंपॉर्टेंट है। भारत का स्थान इस समय क्या है, आठवां, काफ़ी अच्छी रैंक है भारत की। इससे समझा जा सकता है कि भारत क्लाइमेट चेंज से होने वाले नुकसान को लेकर काफ़ी गंभीर है और नए-नए उपाय सुझाता है, विश्व के मंच पर रखता है। अभी हाल ही में जो सी ओ पी, सी ओ पी यानी कि कॉप ट्वेंटी एट की मीटिंग हुई थी, उसमें भी भारत ने अपनी भूमिका को स्पष्ट किया और ग्रीन क्रेडिट का कॉन्सेप्ट दिया है, वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी बात, खास बात रही इस, इस इंडेक्स में कि किसी भी कंट्री को पहला, दूसरा और तीसरा स्थान इस बार मिला ही नहीं है। क्यों नहीं मिला होगा? कि हो सकता है कि वो सारे इंडिकेटर्स पूरे ना कर पाए हों परफॉर्मेंस करने वाले। तो इस बार पहली रैंक में, दूसरी रैंक में, तीसरी रैंक में कोई भी देश शामिल नहीं है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में। सीधे चौथे से शुरुआत हुई है डेनमार्क, स्वीडन पांचवा, चिली छठे नंबर पे, मोरक्को सातवें नंबर पे और इंडिया आठवें नंबर पे। इंपॉर्टेंट है, पढ़ के जाइएगा।
एक और होमवर्क आपके लिए कि what is vibrant village programme, vibrant village programme क्या है, कब इसकी शुरुआत हुई और कहाँ से इसकी शुरुआत हुई है, क्या उत्तराखंड इसके इस वाइब्रेंट, अ, विलेज प्रोग्राम के अंतर्गत शामिल है या नहीं। प्लीज़ इसको पढ़िए और पता लगाइए, हो सके तो कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजिएगा। लास्ट पॉइंट आज का, फेमिना मिस इंडिया का अवार्ड इस बार किसको मिला है? नंदिनी गुप्ता को। ठीक, हो सकता है फैक्चुअल आ जाए, मैंने ऐसे ही पिक कर लिया था रैंडमली, माइट बी इंपॉर्टेंट, ज़्यादा रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं है, नाम याद रखिएगा, Nandini Gupta is the Femina Miss India this year 2023। अपनी पढ़ाई जारी रखिए, जो फैक्ट्स इकट्ठा हो सकते हैं कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजिए अगर किसी प्रकार की हेल्प की ज़रूरत है तो मैं इस चैनल के माध्यम से आप तक वो हेल्प पहुंचा सकता हूं। Thank you, take care.